जैहिंद मेरे पहरे दोस्तों स्वागात एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी प्लेटफॉर्म में दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ घटना चकर की एक और नहीं महा मैराथॉन वीडियो इस महा मैराथॉन वीडियो में हम लोग दोस्तो आपको समय समय पर मिलती रहा है साथ इसाथ वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे सेर करना न भूले दोस्तों तो चलिए दोस्तों आजके फर्स्ट कोशन के साथ इस डिसकसन की सुर तो यादकना कि भारत में फार्सी तेवार नोरोच की शुरुवात किसके द्वारा किया गया था तो या गुलाम वन्स का सासक था बलबन उसी के द्वारा भारत में फार्सी तेवार नोरोच की शुरुवात की गई थी और यह 69 भी पेसी में पुछा गया सवाल है तो बलबन पहला वेक्ति था जिसने भारत में फार्सी तैवार नोरोज की शुरुआत की बलबन फार्सी संस्कृति और परंपराओं के प्रती अपने प्रेम के लिए क्या दोस्तो यह जाना जाता था उसने अपने दरबार में गै इसलामी प्रता कौन सा था तो यह था सिजदा और पैबोस को सुरू किया था और यह दोनों के दोनों महत्पुन फैक्ट्स दोस्तों जिसे आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट जो सवाल बिहार सी चक भरती में पुछा गया था तुगलग वन से सवाल है कि मुहम्मद ब इबन बतुता कहां के राने वाले थे तो यह मुड़को के राने वाले थे करेक्ट एंसर हो जाएगा ओप्सन भी तो सल्तनत कालीन तुगलग वन सी साजक मुहम्मद बिन तुगलग के सासन काल में आए प्रसीद खोज करता एवां व्यादरे इबन बतुता अफ्रीका के कार्ग से होते हुए भारत के सिंध परांत में वर्स उनिस 1333 में पहुंचा था यह डेट आपको याद रखना मोहमद बिन तुगलग की अग्रम बात करें तो इसका कारकाल कब से कब तक था तो तेरा सो पचीस इसवी से तेरा सो एकावन इसवी तक इसका कारकाल था ने नियुक्त किया था फिर सल्तनत काली ने विविद से सवाल पूछा गिया था मैथली भासा का विकास निमलिकित में से किसके सासन काल के दोड़ान सुरू हुआ तो या दखना आया करनाट राजवन्स के अंतरगत क्या हुआ था मैथली भासा का विकास सुरू हुआ था करेक और विद्यापती द्वारा मैथली भासा में सौर्सरेश रचनाई की गए थी इस दोड़ान मिथला छेतर में करनाट वंस या सिम्राव वंस का साचन था ये करनाट वंस और सिम्राव वंस के बाड़े में याद रखना है कब से कब तक ये था वंस तो 1097 इसवी से 1325 इसवी त करनाट वंस का साचन था याद रखना है अपको नेक्स पंदरहमी और स्वलामी सताथी के धार्मी कांदोलन से रिलेटेड सवाल सवाल है कि नाथपंथियों सिद्धो और योगियों ने भक्ति धर्म को किस छेत्र में लोगपिडिये बनाया तो याद अकना है उत्तर भारत में नाथपंथियों सिद्धो और योगियों ने भक्ति धर्म को किया था दोस्तो लोगपिडिये बनाया था करेक्ट एंसर हो जागा ओप्सन ए इन्पर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं दोस्तो तो नाथपंथियों सिद्धो और योगियों ने भक्ति धर्म को उत्तर भार ध्यान तता उसके साथ एक हो जाने का अहसास मुक्ती का मारक हैं। Next सवाल है, मोगल समराज Sr. Related सवाल है, कि फतुवाते आलमगीरी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो फतुवाते आलमगीरी जो है, वह किसके द्वारा लिखी गई थी? इसमें 1698 इस्वी तक के औरंग जेब के सासनकाल की कुछ महत्पुन घटनाएं सामिल है आप से ये भी पूछ सकता है कि आलमगीर की उपादी किस मुगल सासक ने धारन किया था तो वह कौन था औरंग जेब जिन्दा पीड किसे का जाता है तो जिन्दा पीड किसे का जाता है औरंग जेब को कहा जाता है आपको कॉमेंट बॉक्स में ये बताने कि अकबर ने जजिया कर को कब समाप्त किया था नेक्स निम्लिकित में से किस बंदरगा को मुगलकाल के दोरान बाबुल मका यानि मक्का का द्वार कहा जाता था मक्का का द्वार किसे कहा जाता था तो यह कहा जाता था सूरत बंदरगा को correct answer हो जाएगा option B तो सूरत बंदरगा को मोगल काल के दौरान बाबूल मका या मका का द्वार कहा जाता थाändern नेक जो सवाल है निम्लिखीत कत्रों पर वीचाड़ कीजिए भारत में बाबर के आधवन का क्या कारण हूआ या आपसे पूचा जा रहा है तो उप महादीप में बारूत का आगमन हुआ तो उप महादीप में बारूत का आगमन जो है दोस्तो बाबर के आगमन से पुर्भी हो चुका था या दकना है छेत्र की वास्तुकला में महराव और गुम्बत का परिचय हुआ यह आपसे पूछा जा रहा है तो छेतर की वास्तुकला में महराव और गुम्बत का पड़िचय पहले ही हो चुका था ये भी नहीं होगा परदेश में तैमुरी राजवन्स की अस्थापना हुई तो यह बिल्कुल सही है और युद्धो में तोप की सुरवात हुई भारत का बाबर के आगमन से यह स्टेक्मेंट इसमें सही दिया गया है तो करेक्ट एंसर हो जागा केवल 3 और 4 करेक्ट एंसर हो जागा उप्सन C तो बाबर के आगमन के कारणन भारत में तैमुर राजवन्स की अस्थापना हुई एवं युद्धों में तोप की सुरवात हुई छेत्र की वास्तु कला में महराब और गुंबत तुरको द्वारा मुहमत गौरी के आकर्मन के बाद प्रचलन में आयते याद रखना है अस्थ प्रधान मंत्री परिशत थी तो यह मराठा परशासन की मंत्री परिशत थी अस्थ प्रधान अस्थ दिगज की अगर हम बात करें तो अस्थ दिगज किसमें था तो यह था किसमें तो क्रिषन देव रायक के धरबान में रते थे, आठ दि्गज याद रखना आश्ट परधान की बात करने, तो यह किस से जुड़ा हुआ है, तो यह मराठा परशासन से जुड़ा हुआ है, तो यह भी पॉइंट आपको ध्यान में रखना है. तो मराठा परसासन में सीवा जी की सहयता और प्रामर्स के लिए आठ मंत्रियों की एक परिशत थी इसे अस्ट प्रधान परिशत कहा जाता था अस्ट प्रधान परिशत का परतेक मंत्री अपने विभाग का परमुथ था वह सीवा जी द्वारा निव्थ होता था एवं अपने काड़ियों के लिए वह सीवा जी के प्रति क्या था उतरदाई था ये मंत्री सीवा जी के उच्छ सचीव के समान थे लेकिन सीवा जी मंत्रियों से पड़ा मर्स लेने के लिए बाद नहीं थे शिवा जी ने किसी भी मंत्री को अनुवानसिक नहीं होने दिया शिवा जी के अश्पर्धान मंत्री परिसद निम थे कौन-कौन सा याद रखना है आपको तो पेशवा अथवा मुख पर्धान या राजा का पर्धान मंत्री था अमात जिसे हम लोग पंत अत्वा मजुम्दार के भी नाम से जानते हैं यह वीत एवं राजस्म मंत्री था वाकि आनविस जो था वह मंत्री था वुर्तमान ग्रीह मंत्री कहलाता था वाकि आनविस यह सबी के सबी जो है दोस्तो इन्पोर्टेंट फैक्ट से याद रखना है मराठा परसासन से रिलेटेड सुमंत जिसे दबीर भी कहा जाता था वर्तमान विदेश मंत्री था यह सचिव जिसे हम लोग चिटनिस या सुरुनवीच भी कहते थे राजकिये पत्र वहवार करने वाला यह मंत्री था सेनापति स सड़े नौबत क्या लाता था नियादिस जो था मुख नियादिस था पंडित राव यानि पंडित राव को क्या कहा जाता है सद्र कहा जाता है तो यह धार्मी काडियों के लिए धार्मी काडियों को देखरे करने वाला यह मंत्री था पंडित राव तो दोस्तों यह था 69th चैनल को subscribe नहीं किया सबस्क्राइब कर ले बेल इकन को प्रेस कर ले दोस्तों ताकि नए वीडियो की इसी तड़ी की की notification सबसे पहले आपको मिल सके साती साथ अगर यह वीडियो पसंदारी हो दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को परफम सासक कौन था तो याद रखना है घुलाम वंज का परफम सासक था कुदुदिन यह अस्थापना करता है जो फ्रージपिंबस साशनव वश्था को संचालित करता है थी अगर पुछा जा कि घुलाम का वास्तविक संस्थापक कौन था तो याद राथ नाई कि गुलाम वन्स का जो वास्तविक संस्थापक था वह था इल्तुत मिस इसे लाख बक्स कहा जाता है इसको कुराना खा भी कहा जाता है कुरान खाक के नाम से भी हम इसे जानते हैं और क्या क्या तो धाय दिन का जोपडा नमक महजित किसके द्वारा बनाए गया था तो यह बनाए गया था लौ एवं रक्त की निती का पालन किसने किया था गुलाम वंस के किसा सकने किसा सकने तो वह था बल्वान तो यह कुछ महत्पून फैट्स है दोस्तों जीचे आपको ध्यान में रखना अब आईए इस कोस्चन से रिलेटेड जो महत्पून फैट्स दिये गए उनको हम लोग तो भारत में गुलाम वंस का पर्थम सासक कुद्बुदीन एवग था कब से कब तक किसका कारेकाल है तो बाडा सो छे से बाडा सो दस वह एवग नामक तुर्क जन जाती का था बचपन में उसे नीशापूर के काजी फक्रुदीन अब्दूल अजीज कुकी ने एक दास के रूप में खड़िदा था काजी ने उसकी उचित ढंग से देख भाल की और सभी सिच्छाओं में पुनकड़ाया एवग बचपन से ही अती सुरेले स्वर में कुरान पड़ता था जिस कारण वह कुरान ख़ा यानि कुरान का पाठ करने वाला के नाम से प्रसीद हो गया बा आमीर-ए-आखुर के पद पर प्रोनत कर दिया तो यद रखना है कौन सा पद दिया गया था उसे तो आमीर-ए-आखुर किसके द्वारा दिया गया था तो मुहमत-गौरी के द्वारा और यहीं से उसके जीवन का एक नया अध्याय प्राड़म हुआ वह दिल्डी का पहला तुर्क सासक था यद पी वह लाहोर से ही सासन करता था उसी को भारत में तुर्की राज का संस्थापक भी माना जाता गौडी की मिर्तिव के बाद लाहोर के नागरी को द्वारा आमंत्रित करने पर वहां पहुँच कर सासन सत्ता अपने हाथ में लिया यद पी उसने अपना राजबी से गौडी की मिर्तिव के तीन माँ पस्चात यानि जून बाड़ा सो छे में कड़ाया था एवग ने कभी सुल्तान की उपादी धारन नहीं की तो यह याद रखना है कि एवग जो था उसने कभी भी सुल्तान की उपादी धारन नहीं की थे उसने केवल मलिक और सीपा सलार की पदवी से ही अपने को संतुष्ट रखा याद रखना है कि सुल्तान के उपादी यह नहीं धारन करता है बलकि मुहम्मद गौरी के द्वारे इसे पद दिया जाता मलिक और सीपा सलार इसी पद से यह खुश रहता है गौडी के उत्राधिकारे गियासुदीन द्वारा मुक्ति पत्र प्राप्त करने के बाद नियम पुर्वक बड़ा सो आठ इस्वी में एवग को दास्ता से क्या मिली थी द्रक्ति मिली थी ये कुछ महत्कून फैक्स हैं जिसे आपको ध्यान में रखनास हैं May कुदबुदीन एवक कि राधानी थी तो कुदबुदीन एवक कि राधानी थी लाहर नेक्स यहिए भाए ड ही दीन का जोप्रा क्या है तो अभी मैंने आपको बताया था कि Chad अधिक दान करता था कि उसे लाख बक्स यानि लाखों का दान देने वाला कहा जाता था परिस्ता ने लिखा है कि यदि व्यक्ति किसी की दानसिलता की प्रसंसा करते थे तो उसे अपने यूग का एवक पुकारते थे उसकी एक उपादी कुरान ख्वा भी थी एवक को साहित से अनुराक था और अस्थापत कला में भी रूची थी ततकालिन विद्वान हसन निजामी और फक्र ए मुद्दबीर को उसका संद्चन पड़ाप्त था उन्होंने एवक को अपने गरंत समर्पित किये थे हसन निजाम याद रखेंगे और अजमेर में धाय दिन का जोप्रा अजमेर में धाय दिन जो नामक जोप्रा क्या है तो यह एक मस्जीद का निर्मान कराया था उसने दिल्ली में इस्थित कुतु मिनार का निर्मान कारपरारम किया जिसे इल्टुत मिस्ट ने क्या किया था पूरा करव भारत में मुहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अक्टा प्रदान किया था तो अथा खुद्बुदीन एवक राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन भी तो गौरी की विजयों के बाद सिख नहीं उत्तर भारत में अक्टा प्रथा स्थापित हो गई गौरी के गोड के मुहम्मद साम यानि महमद गौरी ने महों कुद्बुदीन एवक को 1901 में हासी अक्ता यानि अक्ता को क्या का जाता है इक्ता करत क्या होता है प्रांत प्रदान किया इगाणा सो 92 से बाड़ा सो च्छी ते इस वी तक उसने गौरी के प्रतिनिधी के रूप में उत्री भारत के पर्थम मुस्लिम विजयता कौन था तो वह था बक्तियार खिल जी तो मुहमद गउडिक के एक साधारन दास 31 दीन मुहमद बीन बक्तियार खिल जी ने 1193 इसवी से 1202 इसवी के मद बिहार की विजय की तथा नालंदा एवं विक्रम सिला विहार को तहस नहस कर राजधानी ओधन्थ पूरी पर कबजा कर लिया उसने 1198 से 1203 इस्वी के आसपास बंगाल पर आकर्मन किया उस समय वहां का सासक कौन था तो याद रखना है लचमन सेन था वह बिना यूद किये ही भाग निकला तुर्की सेना ने राजधानी नदि काल में सटनली और वहीं कुछ समय तक सासन करता रहा प्रसिद परजियन इतिहास का उनका नाम में मिनहाज उच सिराज कहए पनी पुस्तक तफकादे नास्री यह हदर का तस इस दो मत लिए मैं मिनाज उस्ति किया गया तो यह इंपोर्टेंट पुस्तक है दूस्तों याद रखेंगे आप लोग बिहार में तुर्क सत्ता का वास्तिविक संस्थापक कौन था तो वह था कौन बक्तियार यानि इबन बक्तियार खिल जी राइट एंस रोजाएगा भी बिहार पर बक्तियार खिल जी के हम मुस्लिम सासक जिसका समराज दार उल इसलाम का एक भाग माना जाता था तो वह था इलतुत्मिस राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यह बीबी आई कोस्टन है दूस्तों याद रखेंगे तो इलतुत्मिस के काल में 1229 में बगदाद के खलिफा ने इलतुत्मिस को ठिलत प्रदान की अब सल्तनत सैधान्तिक रूप से बगदाद के खलिफा के अधिन दार उल इसलाम का एक भाग बन गया था ठीक है नेक्स्ट है अमारा इलतुत्मिस ने बिहार में अपना पर्थम सुवेदार नियुक्त किया था तो यह इंपोर्टेंट है तो मलिक जानी को इलतुत्मिस ने बिहार में अपना पर्थम सुवेदार नियुक्त किया था राइट एंस रोजगा उपसंडी इलतुत्मिस ने ब राज के अथान पर मलिक जानी को बिहार का सुवेदार नियुक्त किया नेक्स्ट है राजत्व के उसके सिधान प्रतिष्ठा सक्ति और न्याय के सिधानतों पर अधारित है बल्बन के बारे में यह सब्द किसने कहा था यह कहा गया था जियावदिन बर्नी के द्वारा राइ के सिधानतों पर अधारित थे ग्याताव है कि बल्बन दिल्ली सल्तनत काल के दौरान गुलाम मंस का एक सासक था उसने रक्त एवं लोह की निती अपना थी जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट कोशन में बताया था नेक्स है भारत के एकी कड़न के बाद वह मधपुर्व और प तो यह लिखा है अकवर के बारे में राइट एंसर हो जागा ऑप्शन सी तो आर्पी त्रिपाटी मुगल कालिन समराट अकवर के बारे में यह लिखते हैं कि भारत के एकी कड़न के बाद वह मधपुर्व एवं पश्मी एसिया को एक करना चाता था जो एक विश्व जय करने का स्रे जाता है जो सैध्धान्तिक रूप में राज को धर्म निर्पेश बनाते हैं यह सब्द किसने लिखें तो यह लिखा है किसने तो एल सिरिवास्तों ने राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तो एल सिरिवास्तों अलावदिन खिलजी के बाड़े में नेक्ट वो पर्थम मुस्लिम सासक कौन था जिसने सासन के सिध्धान यानि थिओरी आप किंग शिप को राजाओं के इस वड़िये अधिकार सिध्धान यानि थिओरी आप डिवाइन राइट के समान प्रतिपादित किया था तो यह इंपोर्टेंट सवाल है दूस्तों अनुसार सुल्तान प्रत्वी पर इस्वर का प्रतिपी और इस्वर का प्रतिपी के लिए कि सब्द का उल्लेक है याद रखना है नियाबते खुदाई और उसका स्थान पैगंबर के पस्चात है राजा जिल्ले अल्लाह यानि जिल्ले इलाही अर्थात इस्वर का प्रतिन का अर्थ है जिल्ले इलाही और इसवर का प्रतिनीधी के लिए कौन सा सब्धेत नियावते खुदाएं उसने पूत्र बुगड़ा खास से कहा था सुल्तान का पद निरंकुस्ता का सजीव क्या है प्रतिक है किस दिल्ली सुल्तान है रक्त एवं लहों की निति अपन हैं थी प्रतितित का प्रतिनीधी है और उसका सफ्थान पेगंबर के पश्चात है सुल्तान को कारेत करने की प्रेर ना कंद या सरदारों % को उसके कारीयों की आलुटिकार है नेक्स है तुग्रिल खान ने किसके सासनकाल के दोरान विद्रो किया था तो तुग्रिल खान ने बलबन के सासनकाल के दोरान विद्रो किया था तो तुग्रिल खान ने बलबन के काल में विद्रो किया था यह विद्रो बंगाल में अमीन खान की निव्प्ति के विरोद में ह हुआ था कलंतर में बल्वन ने बल्वन के बंगाल अभ्यान से डढ़ कर तुग्रिल खान क्या हुआ था तो भाग गया था जब उसने राजत्व प्रात किया तो वह सर्यत के नियमों और आदेशों से पुंता सुतन था बर्नी ने यह कथन कि सुल्तान के लिए कहा है तो यह क राज का नियंद्रन स्थापित किया इस संदर में अपनी नीती की व्याख्या करते हुए करते हुए वह स्वयम कहता है कि मैं नहीं जानता कि कानून की द्रिष्टी से क्या उचित है और क्या अनुचित मैं राज की भलाई अत्वा औसर विशेस के लिए जो उप्यूप प्रिफ्वी पर प्रतनिधी मातरत घंट है उसने अपनी सक्ति की वीधि के वीशे में खलीफा की अनुमति लेना आवस्टक नहीं समझा उसने खलीफा से Даже अपने मानेताप्राथ सुल्तान था जिसने धर्म को राजनीति में हसाच्छे नहीं करने दिया तो यह इंपॉर्टेंट फैक्ट से दोस्तों ध्यान में रखना आपको अलाओ दिन उलेमा वर्ग के परभाव से क्या था तो मुक्त रहा था नेक्स्ट है इन में से किसने खलीफा की सक्ति का विरोध किया तो राइट एंसर हो जागा ऑप्शन ए अब देखते हैं क्या तो विकल्प गत किसी भी सुल्तान ने खलीफा की सक्ति का विरोध नहीं किया यानि इसका राइट एंसर क्या जागा इन में से कोई नहीं इल्टु इसने एक तड़ीके से खलीफा की सत्ता का विरोध भी किया था अलावदिन खिल जी बलवन और मुहम्मद बिंतुगलक सभी वैवारिक रूप से स्वतंत साशा खीते लेकिन किसी ने खलीफा की सक्ति या सत्ता का विरोध नहीं किया था तो इंपोर्टेंट यह कुश्चन हो जाता है केवल मुबारक खिल जी था जिसने स्वायम को खलीफा की उपाधी ली थी इस तरह उसने खलीफा की सत्ता का विरोध किया था नेक्स्ट है अलावदिन खिल जी के प्रसीद सेनापतियों में से किसकी मंगोलों के विरोध लड़ते हुए मिरती होगी तो वह था और भारतिय सेना की द्रिता से मंगोल इतने प्रभावित हुए कि वे उसी रात को टीज कोस पिछे हट गए और वापस चले गया नेक्स्ट है इन्वे से किसने हुमायू को यह प्रस्ताव दिया था कि यदि उसे बंगाल पढ़े धिकार करने दिया जाए तो वह बिहार को स 10 लाग दिनार की वर्षिक्स रधांजली अर्फित करेगा तो यह किसके द्वरा का गया था तो यह का गया था सेड़ खान के द्वरा राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन भी यह इंप्रटेंट है लेटेस्ट कुस्टन है बंगाल अभ्यान के समय सेड़ खान ने हुमायू की चितोर विजय से जोड़ा जाता है उनके पती का नाम है उनके पती का नाम है राना रतन सिंग राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन भी तो पदमिनी की कहानी का आधार 1540 इसपी में मलिक मुहमद जैसी द्वारा लिखित का विपुस्तक पदमावत है इसके अनुसार पद कैतकों में वालावदीन की समता सुलेमां से तथा पदमिनी की तुना से वासे की फित हम भावरत इसफी आधार को… कर मलीक महांब जैसी ने पदमावत की रचना की और राना रतन सी की रानी पदमनी की कहानी बननी हिरे हैं अलावदीम कि engineered के समय देव्गिरी का सासक कौन था इंपुर्टेन्ट सवाल है तो अलाउदीन खिल जीक फेरon के समय में देवगिडी का सासक था रामचंद्र देव राइट एंस रो जाएगा उप्सन है अलावदीन के आक्रवन के समय देवगिडी का सासक रामचंद्र देव था बारा सो च्यानवे इसवी में देवगिडी के सासक रामचंद्र देव ने अलावदीन के सफल आक्रवन से बाध अलाउदीन ने मली कफूर के नितित में एक सेना देवगिडी पर आकमन करने के लिए भेजी राजा रांचंद्र देव यूद में प्राजित हुआ और उसने क्या कर दिया आत्म समरपन कर दिया किस सुल्तान के काल में खालिसी भूमी अधिक पैमाने में विक्सित हुई तो कौन सा सकता तो अलाउदीन खिल जी के समय कि अलाउदीन की राजस्व और लगान व्यवस्था का मुख उद्देश एक सक्ति साली और निरंकुष राज की अस्थापना करना था उसने उन सभी वेक्तियों से भूमी छिन ली जिने हुआ मिलक यानि राज द्वारा प्रदत संपति इनाम इंदरात पेंसने तथा वक वक भूमी कांसा होता था तो धर्मान प्राथ हुई भूमी को जो दिया जाता था भूमी जो दिया जाता था धर्म को बढ़ाने के लिए जो भूमी दिया जाता था तो उसे वक भूमी का जाता था आधी के रूप में मिली थी फलता खालसी भूमी अधिक पैमाने पर विक् करवाया इसका निर्मान लाल पत्थरों तथा संग्मर्बर के द्वारा हुआ यह तेरा सोई गाड़ा इस भी में बंद करते यार हुआ इल्टुतमिस के मकवरे की तरह इसमें एक चकोर बड़ा कम रहा है जिसकी छत पर एक गुंबद है और इसकी चारों दिवारों में एक मह फिरोशा तुगलक से रिलेटेड आपको याद क्या रखना है कि दिल्ली सल्तनत के अंतरगत एक मात्र ऐसा बादसा था फिरोशा तुगलक जिसने अपनी आत्मकथा याद रखना है जिसने अपनी आत्मकथा स्वयम लिखी थी यह इस से रिलेटेड और उसका नाम क्या है तो उसका नाम है अप्तुवाते फिरोज साही फिरोजॉज साही जो है फिरोजसा तूगलक की आत्मकता है या धकना और यह दिल्ली सल्तनत का एक मत रहसा सुल्तान हुआ जिसने अपनी आत्मकता स्वैम लिखिये ठीक है तो इस कोशन की अगर हम बात करे तीस कराई टैंसर हो प्रोसा तुगलक उलिमावर्ड की स्वक्रीति के पशचात हक एसर्व नमक्सिचाइक कर लगाने वाला दिल्ली का पर्थम सुल्तान था तो था फिरोष तुगलक उन किसानों को जो चाय के लिए si पैदावार का एक बटा दस भाग सरकार को देना पड़ता था याद रखेंगे फिरोज तूगलक द्वाड़ा स्थापि दार उल्सफा क्या था तो यह एक क्या था तो यह था एक खैराती अस्पताल राइट एंसर हो जागा ऑप्शन बी तो राज के खर्च पर हज की व्यवस्ता करने वाला वाला भारतीय सासक फिरोज तूगलक था याद रखेंगे उसने दार उल्सफा नामक एक हैराती एस्पताल के स्थापना भी की थी की और उसने कुसल हकीम रखें उसमें क्या कर राखा था उसने कुसल हकीम को निमलिकित में से की सुल्टान ने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया तो वह था फिरोसा तुगलक अब काफी अच्छे काम किया गया था फिरोसाथ तुगलक के द्वारा, फिरोसाथ तुगलक ने समाने लोगों की भलाई के लिए कुछ उपकार के कार किया, नियुक्ति के लिए एक दफ्टर यानि रोजगार दफ्टर फोल करता था, परतेक मनुस के गुन एवं योगता की पूरी जांक परताल के बाद यह था संभव अधिक साधिक लोगों को नियुक्ति देकर उसने बेकारी की समस्या को हल करने का क्या किया था पढ़ियास किया था निमलिकीत में से की सुल्तान के दरवान में सबसे अधिक गुलाम थे तो वह कौन था फिरोष तुगलग गुलाम तक पहुंच गई थी उसकी देखवाल के लिए एक प्रितक यानि अलग भी भाग बनाया था जिसे दिवाने बंदगान कहा जाता है का गठन किया गया था उस दासों की सिच्छा का पून ध्यान रखा जाता था उन दासों की जो है सिच्छा का क्या रखा जाता था पून ध पाई किये तो वह था फिरोज तुगलग फिरोज तुगलग बागवानी में अपनी अभिरूची के कांदिल्ली के निकट लगवा बाड़ा सो ने बाग लगवाए तथा अलावदीन के तीस पुराने बागों को फिर से लगवाए नेक्स फार्सी यात्री अब्दुराजाक भारत में किस राजा के सासनकाल में था तो यह आया था देवडाय द्यूत्य के सासनकाल में तो फार्सी राजा अब्दुराजाक संगम वंस के पर्थम संगम वंस के सबसे प्रतापी सासक देवडाय द्यूत्य कब से कब तक इनका कारकाल है तो 1422 से 1446 के सासनकाल में विज नेक्ट है तैमूर के आकर्मन के बाद भारत में किस वंस का राज अस्थापित हुआ तो सयद वंस का राज अस्थापित हुआ था तैमूर के आकर्मन के बाद तो तैमूर के आकर्मन कब किया था तैमूर लंगने भारत पर आकर्मन 1398 इस्वी में तुगलक सासन को कमजोर कर दिया, 1412 इस्वी में नासरुदीन की मिर्तिव के साथ ही तुगलक वंस का अंत हो गया, तो याद अखना है कि तुगलक वंस का अंतिम सासा कौन था तो नासरुदीन 1413 इस्वी में सरदारों ने दौलत खा को दिल्ली का सुल्तान चुना, प्रंतु उसे दौलत खा के सुविदार खिजर खाने प्राजित कर दिया, वह तैमूर द्वारा नियुक तो लाहोर का सुविदार था, तैमूर के आकरमन के बाद 1414 इस्वी में उसने दिल्ली पड़ा कर एक नए वंस, सायद वंस की निव रखें, इंपोर्टेंट है दोस्तो, सायद वंस की अस्थापना किस ने किया, खिजर खाने किया, कब किया था, तो 1414 इस्वी में, नेक्ट है, निमलिकित में से किस सुल्तान ने एक नगर बसाया जहां अब आगरा है, तो यह बसाया ग बैठा, तो यह भी पूछ सकता है कि सिकंदर, सुल्तान सिकंदर सा, यानि सिकंदर सा का मूल नाम क्या था, तो निजाम खाम, वह लोधी वंस का महांतम सासक था, 1504 इस्वी में, सिकंदर लोधी ने राजस्थान के सासको पर नियंतरन के उद्देश योमना नदी के किनारे आगरा नामक नवी नगर बसाया और उसे अपनी राधानी बनाया, कब तो 1504 में, ये डेट भी या दखना है, दोस्तों डेट भी पुछा हुआ है, विभीन गौर्मेंट इक जामना, उसने किडिसी और वैपार की उननती के लिए प्रतन किया, नाप का पैमाना, गजे सिकं सिकंदरी को किसने तुरुवात किया था, या किसने शुरू किया था, तो सिकंदर लोदी ने, उसने निर्धनों के लिए मुप्त भोजन की वैवस्था कि, उसके समय में योग व्यक्तियों की एक सुची बनाकर प्रतिक 6 माह पस्चात, उसके सामने प्रसुत की जाती थी, वह सिचित और विद्वान था, उसके स्वायम के आदेश से एक आयुडवेदी ग्रंथ का फार्सी में नुमात किया था, जिसका नाम क्या है तो फरहंगे सिकंदरी, याद रखना है, ये आयुडवेदी ग्रंथ है, उसके समय में गायन विद्या का एक स्रेष्ट ग्रंथ उसका नाम क्या है तो लज्यत्ते सिकंदरी की रचना हुई, सिकंदर लोधी सहनाई सुनने का बहुत सोकिन था, वह गुल रुखी ये भी सवाल आ चुका है, गुल रुखी उपनाम से कविताओं की रचना कौन करता था, तो वह था सिकंदर लोधी नेक्स से विजय नगर समराज के संस्थापा कौन थे तो ये थे हरियर और बुका राइट एंसर हो जाएगा अप्संस ही तो विजय नगर समराज की स्थापन ना मुहमद बिन तूलक के सासन काल में वर्स 1936 में हरियर एवं बुका नमक दो भाईयों द्वारा किया था इस रा भामनियों से गोवा कुछी ना तो वह था हरियर द्वित्य इंपर्टेंट सवाल है दोस्तों ध्यान में रखना है तेरा सो सततर इसमी में बुका की मिर्थिव के बाद उसका पूत्र हरियर द्वित्य सिहासन पर बैठा उसने महाराजा धिराज की उपादी धारन की तो या सततर इसमी में सुल्तान मुजाहिद ने उसके राज पर आक्रमन किया किन्तु सफल नहीं हुआ और यह द्यूत्य की सबसे बड़ी सफल था पस्ची में बहमनी राज से बेलगाओं वह गोवा छिनना था वह सियू यानि विरुपाच का उपासक था तो ये भी पॉइंट आ देवराय ने गुलकुंडा का युद गुलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुपसा के साथ लड़ा था गुलकुंडा में कुतुपसा ही वंस के स्थापना किसके द्वारा किया था तो यह कई वर सवाल आ चुका है कुली कुतुपसा के द्वारा जब कृशन देवराय उडि करने का परियास किया कृष्ण देव राय और कुतुपसा के भी संगर्श हुआ कुतुपसा ही सेना क्या हुई थी इसमें प्राजित हुई थी नेक्षे विजय नगर समराज के वितिये व्यवस्ता की मुख विसेस्ता क्या थी वह था भूर राजास्वा राइट एंसर हो के आरोपित अर्थडन भूमी का भली भाती सर्वेचन किया जाता था तथा उपज का एक बट्टा छे भाग भूमीकर के रूप में वसूल किया जाता था सिस्ट क्या था तो यह एक भूमीकर था नामक कर राज की आयका परमुक्स था तो यह इंपोर्टेंट है दोस्तों दधियान में रखना आपको के रजस व विभाक को अठावन एस्टावने या धावने चाताह था न्यां MR मिलता है तो हमिलता है हमपी में राइट अर्वरत्मान के Shy म्या में Mars لवरत्मान करनाटक में अवस्थीत है किया विजय नगर समराज की प्राचीन रधानी का प्रतिनिधी तो करते हैं विजय नगर काल में बना विरुपाच मंदिर यहीं पड़ अवस्थी थे हम पी युनेस्कों की विरासत अस्थलों की सुची में भी क्या है दूस्तों तो सम्मिली थे नेक्से दिवाने अर्ज वि मालिक सल्तनत काल में सैन विवाग का प्रहुख अधिकारित होता था और आडिज्य मुमालिक का विभाग ही दिवाने अर्ज का लाता था इस विभाग की अस्थापना किसके द्वारा किया था तो यह किया गया था बलवन के द्वारा नेक्स़ शीवा जी की राधानी कहां पर थी तो राइगड में तो लासो चोतर इसमें सीवा जी ने अपने राजाविश्यक कड़ाया था तर छत्रपति की उपादि धारन की एवं राइगड को अपनी रधानी बनाया उस यूग के महानविद्वान बर्नारस के पंडित विशेश्वर विश्वेश्वर उर्फ उ अलाओदिन हसन जो साथ हुआ बहमनी राज का संस्थापक था राइट एंस रोजागा ओप्शन ए धक्कन के आमिरान ए तादाहा के विद्रों के पडिनाम सुरूप महम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के अंतिम दिनों में बहमनी समराज के अस्थापना हुई जफर खा ज इसे हम लोग हसन गंगों के नाम से भी जानते हैं नामक एक सरदार ने अलाओदिन हसन बहमन सा की उपाधि धानन कर 1347 इसमें सिहासन रुड हुआ और बहमनी समराज की निव डाली उसने गुलबरगा को अपने नौ संस्थापित समराज की रधानी बनाई तो यह दखना है बहमनी राज की रधानी क्या था तो गुलबरगा था, किसने इसको रधानी बनाया था दूँअ था आलाओदिन हसन बहमन साह. पने समराज के शासन काल के लिए उसने उसे चारोत तरफ अथवा परांतों में विवाजित किया गुलबरगा, दौलताबाद, बरार और बीध परतेक प्रांत का एक सासक के अधिन था, गुलबर्गा का प्रांत सबसे महत्पुन था, इसमें बीजापुर भी क्या था समय लित था, दच्छिन के हिंदू सासकों को उसने अपने अधिन किया, तथा अपने अनवायू को पद और जागिर परदान करने की नई प्रथा प्र सरंजामी जो प्रथा है, वह माराथा भूरा जस्व प्रथा है, उसी से यह समंदित है, तो माराथा काल में सरंजामी प्रथा भूरा जस्व प्रथा समंदित थी, इस काल में माराथा जागिरदारों को सरंजामी भूमी उनके निर्वाहन के लिए प्रदान की जाती थी, न यूद में लूटा हुआ जो धन होता है उसी को का यूद में लूटा गया यूद में लूटा गया धन को खुम्स या खुम्स भी बुला जाता इसको राइट एंसर हो जागा पांच भाक साहिनी को में बात दिया जाता था और सेस एक बटा पाँच भाग राजकोस में बाटा था तुक अंदर लोदी ने कोई हिससान नहीं लिया तो यह याद रखना रखना है अलावदिन खिल्जी दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने भूराजस्व निती में कुछ परिवर्थन किये था उसने उपज का 50 परतिशत भूराजस्व के रूप में निशित किया जिसे अनाच के रूप में लेने के लिए जोड़ दिया गया इससे पुरुबलबन और इल्तुतमिस ने भूराजस्व उपज की एक तिहाई दर से अधिक नहीं लिया था मुहमद बिन तुगलक के काल में भी भूमी कड़की दर अलावदिन की भाति 50 परतिशत ही थी लेकिन जहां अलावदिन खिल्जी ने राजस्व निरधारन भूमी 25 के अधार पर किया था मुहमद बिन तुगलक के अनुमान के अधार पर राजस्व निरधारन किया था यति इस प्रस्ण में विकल्प सी और डी दोनों सही है किन्तों बिहार लोग सेवा है उन्हें आंती मुद्तर में ती को क्या माना है सही माना है नेक्स्ट है सेख बहादिन जकारिया की अफुरुदीन आरिफ सेख रुकमुनदीन अब्दुलफता और सेख जलालुदीन सुर्ख आधी हुए इस संप्रदाय के संत सुखमय जीवन पर बल देते थे धन और संपति को साधना में बाधक नहीं मानते थे कौन तो सुहरवर्दी संप्रदाय के सूफी नेक्ष्ट है इन सासकों में से किसने अपनी सैंट टुकडी को दो सो दो सो पचास एवं पांस सो की इकायों में विवाजित किया था राइट आइंसर हो जाएगा इसलाम सा शेड़ सा का पुत्र था इसलाम सा ने पूरे उत्तर भारत में लगवग आठ वर्सों तक सासन किया और उसकी मिरतियु 1533 में इस्वी में हुई इसलाम सा ने अपनी सेंट टुकडियों को 50, 200, 250 और 500 की इकायों में विवाजित किया था संभवता सेड़ सा के समय में भी सेंट विवाजन की यह परनाली प्रचली थी ग्यातवे कि बिहार लोग सिवा आयोग ने इस प्रसन का उत्तर क्या माना है यह माना है जबकि रैट ताके समय में भी यह पर चलाने में होगा इसलिए इसका राइट हैंसर हो जागा उप्रिक में से एक से अधीक जवाबित का समध किस से था इनपॉर्टेंट है तो राज कानून से जवाब जो था वह राज कानून से समधी था किंद हातु के थे हैं पहली बाद ने याध क्षिटिन कि किसम का हुआ करता था तो चांधी का याद रखेंगे आप लोग तो सल्तनत काल में टंका चांदी वाम जीबाद करता था जू था-था-वте-वा याद रखेंगे आप होता था यह दोनों सिक्के इल्टुत मिस द्वारा प्रचलित किये गया थे सच्छगनी भी चांदी का सिक्का था टंकावम जीतल का अनुपात कितना था तो एक भारत में कागच का परियोग कब से प्राड़म हुआ तो भारत में कागच का जो परियोग है वह बारामी सताब्दी में प्राड़म हुआ था राइट एंस रोजागा ऑप्सन ए विसमें पर्थम कागच का विसकार चीन में हुआ था भारत में कागच का परियोग बारामी सता साब्दी में प्रारम हुआ असुतो संग्राले कलकत्ता में 1105 इसवी का पेपर समदच्छित किया गया है जिसका सिर्षक पंच रच्छा या भारत में कागज का सबसे प्राचीन प्रमान है नेक्षा तब काते नासरी का लेखा कौन है पहले भी हम लोग डिसकस कर चुके मिनह उस Свिराज जो है वह तब काते नासरी के लेखा के इन्पर्टेंट पॉइंट करते हैं तब इनासरी मिनहाज उस्छित का गरंत जो सुल्तान नसरुदिन को समरफित किया गया यह गरंत तेस अध्यायों में है रॉबर्टी ने इसका अंग्रेजी में औरन prue किया तो यह भी पॉइंट आपको ध्यान में रखना इस पुस्तक में महमध गोडी की भारत विजय का परत्यच वर्नन मिलता है मैं की नाम की मुद्राय प्रसारित की और खुदबा पढ़वाया दोस्तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आड़ी हो वीडियो का कंटेंट अगर आपको पसंद आड़ा हो मेरे द्वारा की जा रही वीडियो पर महनत अगर आपको पसंद आड़ी हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और अपने द वानी को उसी भासा में लिखा जिसे उनके भाक्त समस्ते थें राइट एंसर हो जाएगा ओप्सन ए भक्ति आंदोलन के संतों का आचार बहुत उंचा था उसमें से बहुतों ने देश का भ्रमन किया और वे कई परकार के लोगों से मिले जिनके विचार भिन थे उन संतों ने हिंदी, पंजाबी, बांगला, तेलगू, कंणर, तमील, इत्यादी भासाओं की उनाती में बहुत योगदान दिया भक्ति आंदोलन के संत अपने उपदेश छेत्रिये भासाओं में देते थे तो ये इन्पोर्टेंट है ताकि वहां के लोग उनके उपदेश आसानी से इस कारण छेत्रिये भासाओं का विकास देखने को मिलता है भक्तिकाल के दोड़ान नेक्ट है मोहमत गौडी गुजरात के चालुक द्वारा कब प्राजित हुआ था तो कब प्राजित हुआ था गुजरात के चालुक के द्वारा मोहमत गौडी तो यह प्राजित हुआ थ भीम दुत्यों को सेनापती बनाकर भेजा साथ में उनकी माता नायका देवी भी थी माउंट आबु परवत के पास कासहद के मैदान में भीम दुत्यों ने मोहमत गौडी को प्राजित कर दिया या मोहमत गौडी की भारत में पहली हार थे याद रखेंगे निमलिकित में से कीस यूद में मुख भी विरोधियों का सही उलिक नहीं किया गया हल्दी गाटी का यूद महानाना परताप और अकबर के बीच में हुआ था बिल्कुल सही है पानी का परतम यूद जो लड़ा गया था 1526 इसवी में बाबर और इबराहिमी लोधी के बीच ल लड़ा गया था तो यह लड़ा गया था 1556 में तो गलत कौन सा हो गया सी हो गया राइट आंस रोजय का अप्सन सी पानी पत का पर्थम यूद 21526 इसवी को बाबर और इबराहिम लोधी के बीच हुआ जबकि हल्दी गाटी का परतम यूद 576 इसवी में महानाना परताप एब अकवर के बीच लड़ा गया पानी पत का दितियर यूज जो है नॉमबर पंदासो छपन में समराठ हेम चंद्र विक्रमा दि यानि हेमु तथा आकवर की सेना के बीच लड़ा गया जिसमें आकवर की सेना क्याड़ा ही विजय रहे हैं नेक्षा दिल्ली सल्तनत के सरपंच थे हैं दिल्ली सल्तनत के दोड़ान खुटता या मुकदम या चौदरी नामा सब्द गाउं के सरपंच के लिए उपयोग में लाए जाते थे जो सल्तनत के लिए राजस्वेकत्र करने का भी काम करते थे नेक्षे तब काते अकवरी जिसे कभी-कभी अबु फजल क के अकवर नामा से अधिक सनिये माना जाता है किसके दौरा लिखा गया तो यह लिखा गया किसके दौरा नियमु दीन अहमेद के दौरा । क्योंकि 2023 में कोशन यह पुछा गया तो हो सकता है कि टीचर 3.0 का जो जी एस का एक्जाम होने वाला इसमें आपको देखने को मिल जा तब काते अकवडी किन के द्वार लेका गया तो नी जामुदीन अहमद के द्वारा तो तब काते अकवडी की रचना नी जामुदीन आपना की थी तो वह साथ सा कौन था तो विजयन अगर का सबसे सर्वस्रिष्ट जो साथ सक था वह था कृष्ण देव राएं राइट एंसर हो जागा ऑप्शन ए तो कृष्ण देव राएं इनका काड़काल याद रखना आपको 159 से 1539 विजयन अगर समराज के तुलूब वन्स के साथ सकते हैं तुलूब वन्स के साथ सकते हैं इसे विजयन अगर समराज का सरवाधिक परतापी साथ सक माना जाता है कृष्ण देवराय ने अपनी माता नागालंबा के नाम पर नागालंब पूरम जिसे वर्द्वान में नागल पूरम कहा जाता है जो आंध्र प गया था तो यह नियुक्त किया था मलिक कफूर को दचिन भारत के अभ्यान के लिए किसे बेजा था अलावदिन खिल जी ने तो मलिक कफूर को बेजा था याद रखेंगे और मलिक कफूर को क्या कहा जाता है हजार दिनारी हजार दिनार दिनारी हजार दिनार में जो है धानीद्वार समुद्र थी और वहां का सासक वीड बल्लाल तिर्तियत था याद रखाएंगे दचिन भारत की संपुन विजय का सरे एक इसे जाता मली कपूर को याद मुरको के यातरी इबन बतूता का विडितान्त किस रूप में जाना जाता है तो इसे जाना जाता है रहला जिसे हम लोग किताब उल रहला के भी नाम से जानते हैं तो इबन बतूता अफ्रीका के मुरको परांत का रहने वाला था जो मुहमद बिन तुगलक के काल में दिल लि जामा मजीद का कौन सा परवेश द्वार बनता है तो फतेपुर्शिक्री इस्थित प्रसीद बुलंद द्रवाजा जामा मजीद का कौन सा परवेश द्वारा बनता है तो यह बनता है कि इसके द्वारा दचनी पतेपुर्शिक्री इस्थित प्रसित बुलन दर्वाजा जामा मजीद का दचनी पडवेश द्वार बनता है पतेपुर्शिक्री की जामा मजीद का निर्मान मुगल सासक अकवर ने कड़ाया था तो ये सभी कोई जानते होंगे निमलिकित में से किस सुल्तान ने नीजामुदीन औल्या ने भीट करने से इंकार कर दिया। गएगा, जो की एक के बाद एक सताहिन होते रहे, किन्तु वे कभी किसी के दर्वार में नहीं गया। सुल्टान अलावदिन खिल जी ने सेख से मिलने का बहुत पढ़ियास किया यहां तक उसने सेख के प्रिये सिस अमिर खुसरों के माध्यम से भी प्रित्मित किया किन्तों सेख जब सेख को ग्यात हुआ कि सुल्टान आने वाला है तो वे अजूधन चले गए इस परकार अलिय ना तो सुल्टान से मिले और नहीं इंकार किया दूसरी तरफ जब अलावदिन ने उनसे मिलने की आग्या मांगी तो सेख ने उतर दिया कि मेरे मकान के दो दर्वाजा है यदि सुल्टान एक एक के द्वारा आएगा तो मैं दूसरे के द्वारा बाहर चला जाओंगा उन् कि रचना कि ने की तो यह किया गया था मलिक मोहमद जैसि के दौरा राइट एंसरो होजा का औप्संड जैसे की पदमावत अखड़ावट तक आखड़ी कलाम में भी पदमावत का हिंदी साहिप महत्पुन अस्थान है कंब है इनकी रचना कौन-कौन से तो पदमावत है अ जीत का मुख कारण जो था उनकी सेन कुसलता, right answer हो जाएगा option B पानीपत की पहली लड़ाई, डेट याद रखेंगे 21 अपरेल 526 हिस्वी को बावर और इब्राहीम लोधी के बीच हुई जिसमें अपनी सेन कुसलता के बल पर बावर ने विजय प्राप्त की बावर की सेन संख्या लोधी सेना से कम थी, फिर भी उसकी कुसल सेन नीती के चलते विजय श्री ने उसका वरन किया इब्राहीम लोधी स्वयम एक अनुभाव सुने वेक्तित था बावर लिखता है कि वह अनुभाव हीन वेक्तित था जो अपनी गति वीदियो में बड़ी असाधानी रखता था वह बीना किसी वैवस्था के आगे बढ़ता रुखता तथा बीना किसी दूर दर्शिता के सं लिखा गया राइट एंसर हो जागा क्योंकि बावर की जो मातरी भासा थी वह तुर्की थी याद रखेंगा मोगल समराज की अधारसिला रखने वाले जहरुदीन मुहमद बावर ने अपने जीवन संबंदी घटनाओं को एक ग्रंत में स्वयम ही लिखा उसे तुजू के बावरी कहते हैं यह किताब तुर्की भासा में लिखे गए किन्तों तुर्की मुगल दरवार की राज भासा नहीं थी अपितु यह सम्मान फार्शी को प्राथ था तो यह तकना मुगल दरवार की राज भासा क्या थी तो वह था क्या तो फार्शी था प्रथम बाड़ा आकर्मन किया था तो 1532 में इस कीलो को उसने चार महीने तक घेड़े रखा जिसके बाद सेर खाने हुमायू की अधिनता स्विकार कर लिए इसके अत्रिक 1531 में उसने कालिंजर पर आकर्मन किया और 1532 में राइसीन के महत्मुन के लिए को भी क्या कर लिया था जीत लिया था हाजी बेगम ने अपने पती हुमायू के मकवडे का निर्मान दिल्ली में कहां पर तो दिन पना में 1564 इस्वि में कड़ाया था इस मकवडे का नक्सा मीरक मिरजा गया यानी कौन थे ये इरानी वस्तुकार थे ने त्यार किया था स्वेट संग मर्मर से बना या भारत का प हमायू की या बेटी कि घुल बदन बेगम रायट एंसरो जागा सेट बाबर की सहजाधि गुल बदन आ इस में अच disturbance थे सभिव जो फार्सी भासा में है बाबर बासा अकवर ने अकवर नामा के प्रनियन के लिए समागड़ी एकत्र करने के उद्दे से यह आदेश दिया था कि बाबर तता हुमायू के राजिकाल के विशाय में जिसे कुछ भी असमरन हो वह उसे लेखबत करके उसकी सेवायम प्रस्तुत करें अता लोगों ने इतिहास लेखना प्राणम किया गुल बदन के हुमायू नामा की रचना भी इसी आदेशा अनुसार हुई नेक्स्ट है हुमायू द्वाड़ा लड़ेगे चार प्रमुक युद्धू का तीथी अनुसार सही क्रम अंकित करें यूद अस्तलों के नाम नीचे अंकित हैं तो सबसे पहले क्या था सबसे लाष्ट में लड़ा गया था सरहिंद का युद्ध राइट एंसर रोजाग अप्सन डी अब यह इंपोर्टेंट सवाल है दोस्तों याद रखेंगे हुमायू द्वारा लड़े गए चार प्रमुक युद्धों का क्रमीश प्रकार है देवरा चौसा कनोज एवं सरहिंद 1532 सिस्वी में उसने गोमती के टट परी स्थित दोड़ा जिसे देवरा का जाता है नामा का स्थान पर अफगान विद्रोही को प्रास्त किया 26 जुन 1549 सिस्वी को चौसा की युद में हुमायू को सेड़ सा ने प्राजित करत दिया इसी युद में निजाम नामक भीस्ती ने हुमायू की जान बचाई याद रखेंगे युमायू के विरुदaja 54 की इस विजाय से सेड़ खा की सकति युद में विजाय होने के बाद धारन करता है तो याद रखना है चौसा की युद में विजाय होने के बाद तता सिक्के पर भी अंकित का है 17 माई 540 इसपी को कन्नोज या बिली ग्राम की यूद में भी हुमायू को सेर साने प्राजित से प्राजित होना पड़ा और विवस होकर एक निर्वासित की भाती इधर उधर भटकना पड़ा बाई जून 1555 को सरहिंद यूद की विजही ने हुमायू को एक बार पुना उसका खोया हुआ राज वापस दिला दिया और यह जो यूद है दोस्तों इंपोर्टेंट है निम्रीकित में से की सुल्तान ने पहले हज्रते आला की उपादी अपनाई और बाद में सुल्तान की तो वह कौन था तो वह था सेड सा सूरी राइट एंट स्रो जाएगा ऑपसन सी इनपोर्टेंट है बंगाल के सासक नुसरत सा को प्राजित करके सेर खा यानि सेर सा सूरी ने हजरते आला की उपादी धारन की 1549 इसमी में 14 की युद महिमाई को प्राजित करके उसने सेर सा की उपादी धारन की याद रखेंगे तथा अपने नाम का खुत्वा पड़वाया और सिक्का चलवाया सेर्षा का मकवड़ा कहा है थी थे तो यह सासा राम में इस्तित्थ है सेर्षा का मकवड़ा बिहार के रोताज जीले में सासा राम नामक अस्थान पर एकतलाब के बीच उचे चबुत्रे प्रपना है कालेंजर यूद कभुगा था 1545 के दारान गहायल हो जाने से search की क्या हुई थी मिर्धी हो थे नेक्स्थ हलदी खाटि की यूद में महा नहंपरताप की सेना के सेना पति कौन थे तो यह थे हकीम खा यह भी इन्पहोर्टेंट सवाल मुगल साचक व्यवस्था को अस्थापित करने का श्रय अकवर को ही है उसकी केंद्रिय साचन व्यवस्था था बादसा के पद और अधिकारों करतवियों की व्याख्या उसका प्रांतिय सासन उसकी लगान वेवस्ता उसकी मुद्रा वेवस्ता उसकी मनसबदारी वेवस्ता आधी सभी को उसके समय में सफलता प्राथ होई और वह उसके उत्राधिकारियों के लिए आधार स्वरूप बनी अकवर पर्थम मु समाप्त किया तो पंद्रासो बासाट इसवी में तीर्थ यात्राकर को कब समाप्त किया था तो पंद्रासो तीरसाट इसवी में जजियाकर को कब समाप्त किया तो पंद्रासो चौंसाट इसवी में पूना जजियाकर को कौन लगाता है तो पूना जजियाकर को लगाने वाला साथ सा कौन था मोगल साथ सा कौन था तो वह था औरंग जेव याद रखेंगे अपने समाजिक सुधार के अंतरगत उसने बाल विवा सती प्रथा को रोकने का प्रेतरिन के आताकवर की लोग प्रियता के कारण कारणों में उपरी चारों बिंदू को सम्मिलित किया जा सकता ह नेक्सट अकवर ने बंगाल तथा बिहार को मोगल समराज में मिलाया तो यह मिलाए गया था 1576 में राइट एंसर हो जाएगा सी 1572 में सुलेमान काराकानी की मृतिव के बाद उसका पूत्र दावत खा गद्दी पर बेठा दावत खाव ने अपने को स्वतंतर घोसित कर बिहार पर मुगलों का अधिपत्य हो गया पराजित होने के बाद दावत खा बंगाल भाग गया कि तुप 12 मर्च 1576 को टोडर्मल मुझःपर खा एवं हुसेन कुली खा ने मिलकर दावत को पुन्ता प्राजित कर दिया इस पर कर 1576 इसमें बंगाल तता बिहार को पुन्डूप से मुगल समराज में क्या कर लिया गया मिला लिया गया नेक्टे बात में किस ने सासनकाल में इंग्ल आयोजी का इसमें पुर्वित दिवसमू के साथ वैपार की युजना त्यार की गया इन वैपारियों ने पुर्व के देशों के साथ वैपार करने के आसाए से 1620 में एक कंपनी का गठन क्या इसका नाम गौर्मेंट एंड कंपनी ऑफ मर्चेंट्स ऑफ लंदन इंटू दविस्ट इंडिय रखा गया है इसे जॉन कंपनीं के भी नाम से जाना जाता है इंपोर्टेंट सवाल इंपोर्टेंट спас cał्यब रखर जॉनिक के नाम से किसे जाना जाता है इस इंडिया कंपनी को इस दवरान भारत का वार्षा कॉन था र्कबर और था इसमें अकबर कालीन सासन व्यवस्ता का अधिकारिक विरितानत है यह भी इन्पोर्टेंट है एत्मादू दौला का मकवरा आगड़ा में किसने बनवाय था तो यह बनाया गया था उनकी बेटी थी नुर जाहा उनके द्वारा राइट एंसर हो जाएगा अप्शन सी यह संग मरमर का बना अैसा पहला मकवड़ा जिसने बड़े पैमाने पर संग्मर मर संग्मर मर का परियोग किया गिया तथा अलंकरन के लिए इसलामिक भावनों में पहली बार पित्रा दिवरा यह निनिसरों दिवारो में अर्ध कींपथरों की जढ़ावट को क्या का आ प इंपोर्टेंट सवाल है दोस्तों कितने बार पूछ चुका है सवाल तो यह भी भी आई सवाल है 66 में पूछा गया है औरी एक्जाम जो होगा तो उसमें भी पूछा गया राइट एंस रोजागा ऑप्सन है तो पच्ची काड़ी या परचीन काड़ी जीचे हम लोग पिट् जराओ कारे सरपरता इत्मादू दौला के मकवरे में किया गया था इंपोर्टेंट है इस मकवरे का निर्मान जहांगीर की पतनी नूर जहाने करवाय था दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ इसे सेड़ करें जो लोग हमारे चैनल से पहली बाड़ जूर रहे हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहा है बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट कोश्चन की और नेक्स्ट हमारा कोश्चन है मद काल में बटाई सब्द का अर्थ था तो बटाई सब्द का अर्थ था लगा निर्धारन का तरीका मद काल में बटाई सब्द काताथ पर लगान निर्धारन की एक पदिती थी जिसमें वास्तिविक उपच का बटवारा राज और क्रिशक के बीच होता था सेरसा सूरी ने लगान निर्धारन के लिए तीन परनाली आपना ही थी कौन-कौन सा याद रखना नक्स नस्क या मुक्ताई अत्वा कंकूत दूसरा क्या था नगदी अत्वा जबती तथा तीसरा क्या था गल्ला बक्सी या बटाई बटाई तीन परकार की होती थी खेत बटाई लंक बटाई और रास बटाई किस मुगल सासक ने चितरकाडी के लिए करखाने बनवाई important सवाल है दोस्तो तो चितरकाली के लिए करखाने बनाने वाला कौन सा मुगल सासक था तो वो था हुमायू right answer हो जागा option है कई लोग इसका क्या मानेंगे जहागीर मानेंगे जहागीर नहीं था क्योंकि जहागीर स्वाय में बहुत बड़ा चितरकाड था इसलिए लोग क्या गलती करते हैं जहागीर को टिक कर देते हैं ठीक है जबकि right answer क्या जागा मुगल सासक ने किस मुगल सासक ने चितरकाली के लिए करखाने बनवाई थे तो वो था हुमायू जो उसकी पुष्टकाले से जुआ था गयतावे की बिहार लोग सिवा ने अपने उत्तर पत में इस प्रसन का उत्तर क्या मना है बी मना यानि अकवर को मना है जो कि बिल्कुल गलत है दस्तानया ए अमीर हमजा का चितरांकन किसके द्वारा किया गया था तो यह किया गया था इस्टार लगा हुआ इसमें देखते हैं अकवर ने अपने गरंतों को चितरित करवा था इसमें सरपर्थम दस्तानया ए अमीर हमजा है यह हुमायू के काल में चितरित होने प्रारम मुगता और अक्वर के सासनकाल में पुन हुआ बदायूनी और साहा नवाज खा के नुसार इसे त्यार करने में लगवग 15 वर्स लगे थे और पहले मीर सयद अली तथा बाद में अब्दू समद की देखरेक में पड़ाया पचास चित्रकारों ने इसे त्यार करने में हिस्सा लिया इसमें करीब की सेद अली तथा बाद में अब्दूस अना ठीक है मिर सयद अली और अब्दूस समद मन्सुर नहीं मिर सयद ए और सी दोनों हो रहा यूरोपिय चित्रकारी का परवेश किसके दर्वार में हुआ तो यह हुआ था अकवर के दर्वार में यह भी इंपोर्टेंट सवाल है तो यूरोपिय चित्रकारी यानि यूरोपीन पेंटी का परवेश किसके दर्वार में हुआ था अकवर के दरबार में क्योंकि उसी समेश्ट इंडिया कमपणी का स्थापना हुआ था तो अकवर के दरबार में यूरोपी चितरकाली का परवेस पुर्टगालियों के माध्यम से हुआ था जिसने मुगल चितरकाड़ों ने दो विशेस ताई ग्रहन की थी वाला क्या था वेक्ति विशेस का चितरण दुसरा था द्रिस में आगे दिखने वाली वस्तुओं को छोटे अकार में बनाना है चितरकाला का विकास हुमायू के सासनकाल में प्रारम हुआ अकवर के सासनकाल में यूरोपिय चितरकाला का परभा मुगल चितरकाला सहली पर पड़ा अकवर के दरबार में मिस्किन एक यूरोपिय सहली का चितरकार था याद रखेंगे अकवर के समय दस्वंत अगड़ानी चितरकार था जहांगीर के सासनकाल को मुगल चितरकाला का स्वन्यू कहा जाता है नेकिसे दस्वंत और बसावन प्रसीद चितरकार मुगल समराट के दरबारी थे तो किस मुगल समराट की ये दरबारी थे तो यह जो थे दसवंत और बसावन वह अकवर के दरबार में रहते थे राइट एंस रो जागा option A तो दसवंत और बसावन अकवर कालीन चितरकार थे दसवंत जो एक कहार का बेटा था के काम से अकवर इतना प्रभावीत था कि उसने उसे अपने समय के अग्रानी चितरकार बनने में सही हो गया किन्तु बाद में यह महान चितरकार मांशिक रूप से विच्छप्त हो गया और 1584 में क्यावत था इसने आत्मात्या कर लिए अकवर कालीन चितरकारो के नाम अबू फजल ने अपनी पुस्तक आइनी अकवरी में गिराया कौन-कौन था दस्वंत बसावन केसाउलाल मुकूंद मिसिकन फारुक कलम माधो जगननात महेश खेमकरन तारा सावल और हरी बंस नेक्स है मुगल चितरकला किसके नेतित में अपने सिर्ष बिंदू पर था तो वह किसे का जाता है मुगल चितरकला का स्वनिव तो जहांगीर के साजनकाल को राइट एंस रोजागा उप्सन है तो मुगल चितरकला जहांगीर के काल में अपने सिर्ष पर पहुंच गई थी जहांगीर चित्र कला का बड़ा कूसल पार्खी था, मुगल सहली में मनुस्यों का चित्र बनाते समय एक ही चित्र में विवीन चित्र काड़ों द्वारा मुख सरीर तथा पैड़ों को चित्र करने का रिवास था, जहांगीर का दावाद है कि वह किसी भी चीतर में विभीन चीतरकारों के अलग अलग युगदान को पहचान सकता है किकार यूध तथा राजदर्वाड के द्रिश्य को चित्र करने के लावा जाहंगिर के काल में मनुश्यों तथा जानवड़ों के चित्रों को बनानी की कला विशेश प्रगत्ति हुए अबूल हसन ने जहांगीर के सिहासन रोहन का एक चित्र बनाया था तो यह याद रखना है किसने जहांगीर के सिहासन रोहन का चित्र बनाया था तो था अबूल हसन जिसे जहांगीर की आत्म का था तो जूके जहांगीर के मुख प्रिश्पर लगा दिया इस तरह जहांगीर के काल को मुगल चित्रकला का स्वन्यू कहा जाता है जापती पर्णाली किसकी उपस थी यह उपस थी अकवर की अकवर के साथनकाल में भूराजस वसीली के लिए जापती पर्णाली का प्रचलन हु तथा आईने दह साला जैसी अनभूरा जैसर पढ़ना लिया भी प्रचली थी नेक्ट यह कथन किसका है कि अकवर के सासन में इलाबाद में 40 अस्तम यूग्द मंजिल मंजिल के निर्मान में पांच हजार से बीस हजार लोग ने लोगों ने 40 साल तक काम किया तो यह कहा था कि बिल्यम फिंच के नुसार इलाबाद इस्तित पैलेस ओफोर्टी पिलर्स के निर्मान में 40 वर्स लगें और इसके निर्मान है तो 5000 से 20.000 लोगों ने काम किया कश्मीर का अकवर की से कहा जाता तो अकवर के नाम से प्रसी सुल्तान था तो वह था सुल्तान जैनूल दीन को कश्मिर का कवर कहा जाता इंपोर्टेंट है पुछा जा चुका या विविन कवर्णमेंट इक्जाम में भी और विपीएची में भी उसने संस्क्रीत के अनेक के महत्मुर्ण गरंथों का अनुवात कराया तथा श्रीभट तथा और मंसूर बिन अहमद जैसे वैदों का सन्रचन भी प्रदान किया था दो असपा प्रता किस ने शुरू की दिया शुरू किया गया था जहांगीर के द्वारा यह इंपोर्टेंट कोश्चन है दोस्तों द जोगने घूड़े रखने परते थे तना कनधार कोकर दोनों की समराजबादी योजना को काड़यानवित किया जाना बहुत अधिक कंधार को अपने हातों में रखने पर ही निर्वर करता था दिल्ली के लाल किले का निर्मन कराया था सभी कोई जानते होंगे राइट एंसरो जागा साजहां अकबर के फतेपुर सिक्री की भाती साजहां ने दिल्ली में अपने नाम साजहानाबाद नामा के एक नगड़ की स्थापना सुल्ला सौन्टीस इसमी में की तथा वहां आनेक सुंदर एवां वैभवपुन भवनों का निर्मान कर उसे सुसजित करने का परियास किया साजहानाबाद के भवनों में लाल किला सबसे पर्मुक है चत्रभुजाकार य तो ड्रेवासने के किसी क्यास कर ने साजहां के साजन को मुगल काल का स्वन्यूं का ता यह कहा घ्याता आल श्रिवास्तों के द्वारा साजहां के साजन काल memory का सीच तो cafe energy मुगल काली भारत में लिखाए कि साथ जहां का साथन काल भारत के मध-द्यूगिन इतिहाद में स्वन यूग के नाम से प्रसीद हैं किवल कला और बार में भी वास्तु कला की दरिश्टे से सत्थ माना जा सकता है ये सरकार और यहां के काल को सवनकाल माफने के पच्छमे नहीं है था सवन्सर्वान में उसकी धार्मिक निती संसारीक लाब के B विचार से परभावीत नहीं थी उदार दारा के विरुद सुनी कटर्था के समर्था के रूप में राज सिहासन प्राथ करने दार उल शर्ण के विरू धर्मयोदिं यानि जिहाद करना चाहिए जब तक कि वे इसलाम राज यानि दार उल इसलाम के रूप में परिवर्ठीत नहीं हो जाए पटना के किस सिख गुरु का जनम पटना में किस सीख गुरु का जनम हुआ था तो वह थे गुरु गोविन सिंग राइट एंस रोजय का अपसंडी अब कब हुआ था देख लेते हैं गुरु गोविन सिंग सीखो के दसमें गुरु थे इनका जनम 1666 इसमें पटना बिहार में हुआ था ये डेट याद रखना है दोस्तों इन्पोर्टेंट है जबकि मिर्टिव कब हुआ था इनकी मिर्टिव कब हुई थी तो साथ अक्टूबर 1708 हिच्वी को नांदेर यानि महराष्ट में हुई थी नेक्ट है मुगल प्रसाशन में मुहस मुहसीब कौन था यह था लोक आचरन अधिकाड़ी राइट एंसर हो जाएगा अप्शन सी यह भी वेवी आई है मुगल काल में मुहसीब जन आचरन के निच्छन विभाग का प्रधान था उसका काड़े प्रजा के आचरन को उच बनाय रखना था प्रजा के आचरन को सु मुगल प्रसासन में मददे मास इंगित करता है तो यह इंदित करता है विद्वानों को दी जाने मली राजस्व मुक्त अनुदत भूमी को मददे मास कहा जाता था तो यह इन्पोर्टेंट सवाल है दोस्तों तो मुगल प्रसासन में विद्वानों एवन धार्मिक लोगों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदान भूमी को मददे मास कहा जाता था इसे सयूर गाल भी कहा जाता था दान दी जाने वाली समस्त भूमी का निड़त्चन सद्र करता था तता सद्र का यह भी अनुदान ग्राही के पास वनसा नुगत रूप से रहती थे यानि पीता के बाद उसका बेटा उसके बाद उसका बेटा मयूर सिहासर पर बेटने वाला अन्ति मुगल समराट कौन था तो वो था मुहमद सा राइट एंसर हो जागा भी साज वहां द्वारा बनाए गए प्रसिद मयूर सियासर प्रबैटने वला अंति मुगल सासाग मुहमद साथ था क्योंकि उसके काल में नादिर साने 1749 इसवी में क्या किया था भारत पड़ाकर्मन किया था कब 1749 में और करनाल यूद में मुगल सेना को प्राजित किया था समकालीन लेखक आनन्द राम मुखलिस के अनुसार नादिर सा अपने साथ 60,000 रूपए कई हजार असर रफियां एक करो रूपए का सोना 50 करोड के जहावरात को हिनूर एवाम तक्ते ताओ जिसे हम लोग मयूर सियासर के नाम जानते हैं को इरान ले गिया नेक्षर निमलिकित में से किस मुगल बाचा को वजीर गाजी उद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था तो वह कौन था तो वह था साहा आलम दुत्ये तो साहा आलम दुत्ये का कारकल 1769 से 1860 वी तक था उसका वास्तिविक नाम अली गहर था अपनी पिता आल प्रारा 1772 इसमें माराठाव के सहायता से ही वह दिल्ली पहुंच सका साल अंधित्ये के समय में ही दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था यह इन्पोर्टेंट फैक्ट है दोस्तों याद रखेंगे नेक्षा अलादिन खिल जी के अकर्मन के समय चितोर का सासा कर चुक है तो मलिक मुहमद जैसी दोड़ा लिखित का वे पुस्तक पदमावत इसके अनुसार पदमिनी चितोर के राना रतंसी के अत्यांत सुंदर विद्यूसी पतनी थी अमीर खुसरों ने सुलिमान और रानी सहवा के प्रेम प्रसंद का उलेक अपने ग्रंत में किया ह मुखल प्रसासन में मुख काजी था तो मुख काजी किसे कहा जाता था तो मुख निया दिसको राइट एंस रोजागा ऑप्शन ए मुख काजी उल्क कजात एक प्रधान काजी था वो न्याय विवाका भी परमुक होता था नेक्स्टेट भारत में मुगल वन्स का संस्थापा कौन था तो वह था जहरूदिन महंम्मद बावर राइट एंसरो जाएगा डी मुगल वंस का संस्थापा बावर था मुगल सासक वास्तर में तुर्की के चुकताई नामक साखा के थे यह याद रखना है इस साखा का नाम प्रसीद मंगोल ने ता चंगेच खा के दुथिय पूत्र के नाम पर पर था जिसके अधिकार में मद एस या ता तुर्की का देश तुर्किस्तान था तो यह था जलालुदीन खिल्जी राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन है तो जलालुदीन खिल्जी ने 1290 में खिल्जी वंस किया स्थापना की उसने अपना राध जबिसे 1290 में कैकुबात द्वारा बनाए गए अपुन कीलो खड़ी जिसे कीलो गड़ था सामने रखा नेक्से 26 जुन 1549 को सेड़सा और हुमायू के बीच युद कहां लड़ा गया तो यह लड़ा गया था चौशा के मैदान में राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन दी तो चौशा की लड़ाई 26 जुन 1549 को सेड़सा सूरी और मोगल साचक हुमायू के बीच ह थेड़सा सूरी ने हुमायू को क्या किया था हराया और परीद अल दिन सेड़सा की उपादी धारन के नेक्स्ट अलिगहर का बिहार अभ्यान की सब्सक्राइब समाप्थ हुआ तो यह समाप्थ हुआ था 1569 में तो मोगल समराट अलिगहर और यह आज के जो और यह जो है आज के डिसकुर्शन का हमारा लाज्ट भी सवाल है तो अलिगहर जो है बिहार अभ्यान की सब्सक्राइब समाप्थ हुआ था तो 1769 में इंपोर्टेंट फैक्स किया तो मोगल समराट अलिगहर ने 15-1769 में बिहार पर आक्रमन किया और पटना इस्थित अंग्रेज खरणीस क से इसे नम से जाना जाता है और कि इसने है इसके समय में cage के समय में ही क्या होता यानी पानी पत का 23 सो यह अज कि डिसकुशन अपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट बक्स में लीक कर ज़रूर बताएं दोश्तों साथ हसा तक यह वीडियो पशलट आई इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे सेर करें जो लोग हमारे चैनल से पहली बाद जूरे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे हैं तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों ठैंक्यू